दिल्ली स्थित कांग्रेस हेडक्वार्टर में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए पूर्व सांसद संदीप दीक्षित ने आम आदमी पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि दिल्ली का शिक्षा मॉडल बेहद ही खराब है और यदि कोई दूसरा राज्य इनकी शिक्षा प्रणाली को अच्छा समझकर कॉपी करता है तो वे कहीं अपनी शिक्षा प्रणाली को बर्बाद ना कर ले।
एक लिस्ट ये देते हैं, ये लिस्ट मेरे सामने है, कोई चाहेगा तो इसको देख लीजिएगा। पहले आठ ही मैं आपके सामने पढ़ देता हूं। एलिवेटेड रोड ओवर बारापुल्ला। अब ये बारापुल्ला की कब बनी थी साहब, आपको याद होगा, ये वही बारापुल्ला की जवाहरलाल नेहरू से सड़क थी जिसकी सीएजी की रिपोर्ट शीला जी के समय आ गई थी, जिसकी रिपोर्ट भी मैडम के समय आ गई, उसको ये क्लेम करते हैं कि इन्होंने बनाई थी। दूसरा आता है आश्रम से नोएडा के फ्लाईओवर में रैंप ए, आश्रम से नोएडा के फ्लाईओवर में रैंप बी, आश्रम और नोएडा के फ्लाईओवर में ramp C, ramp D, ramp E, ramp F, ramp G. यानी अगर आपने घर में तीन जगह से सीढ़ियां बना दी तो ये कहेंगे तीन घर हैं हमारे पास, क्योंकि दक्षिण से भी चढ़ते हैं, उत्तर से भी चढ़ते हैं, पूरब से भी चढ़ते हैं। अब ये तो साहब इन्हीं की कहानियां हो सकती हैं। मुझे, मैं मानता था कि साहब उन्नीस का बीस हो जाता है, लेकिन उन्नीस का उन्नीस हजार हो जाए, ये तो यही मॉडल हमको दिखाता है। ये तो रही इनकी शिक्षा की कहानी। जहां तक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, मैं आपको इस बात से अपनी बात अंत करूंगा कि इन्होंने आज जो बताया है सात से आठ हजार कमरों का, ये भी केवल जो काम कांग्रेस की सरकारों में हुआ करता था उसके ऊपर केवल इन्होंने लीपापोती की है। मैंने आपको रिजल्ट्स में बताया कि बारहवीं के रिजल्ट्स हमारे समय के रिजल्ट से भी बदतर निकले। बच्चे आने तो जे स्कूल में वो हमारे से कम से कम आठ या नौ लाख कम हो गए, छह लाख कम हो गए। हमारी दसवीं में जो रिजल्ट्स आने थे वो तब से गिर गए, वो भी तब मैनेज कर पा रहे हैं जब बच्चों को स्कूलों से बाहर कर देते हैं या इम्तहान नहीं देने देते हैं। आज टीचरों में यह हाल है, जो बात करते थे कि हम नौकरियां दिया करते हैं, इन्हीं के आरटीआई से जो मेरे पास है मैं आपको दिखाना चाहूंगा। कांग्रेस के समय में करीबन सात या आठ हजार के करीब रिक्त पद थे हर पूरे स्कूलों में मिला के, टीजीटी और पीजीटी मिलाकर। आज कुल रिक्त पद जो हैं बीस हजार हैं। आप समझ लीजिए हजार स्कूल हैं और बीस हजार पद रिक्त हैं, मतलब हर स्कूल में बीस टीचरों की कमी है। ये तो ऑफिशियल डेटा है। उसके ऊपर प्रिंसिपल कितने कम हैं, करीबन आठ सौ के करीब तो मैंने सुना प्रिंसिपल कम है, उसमें बाकी चीजें उसमें तो मैं जाना ही नहीं चाहता।